नमस्कार सभी आगनबरी बैनों भाईयों का स्वागत है औल इंडिया आगनबरी खबर चैनल में चलिए चानल लेते हैं नौन स्टॉप खबरें कौन कौन सी निकल कर आ रही है सबसे पहले आपको बता दें कि गोरतपूर जनपस से जो पहली कबर आ रही है उसके बारी में यहां पर आगनबरी करमचारियों ने बैठक किये ब्यार्सी सभागार में और समस्याओं के समादान ना होने पर हरतालों ब्रोद प्रिदरसन की रणीती बनाई है बता दें कि मरिला आगनबरी करमचारी संग उत्तर प्रिदेश के बैनर तले आयुजित बैठक में हिस्सा लिया और 15 दिनों में समस्याओं को समादान ना होने पर पर प्रियुजना कारयाले के सामने अनिस्चित कालिन हरताल करने का फैसला कर लिया है आपको बता दें अध्यच जो हैं सिफ सागर पांडे ने कहा है कि विवागी कार्जियों के अत्रिक अन विवागू का कार आगनबरी कर्णों से ना लिये जाने का आदेश है इसके बाब जुदी सही विवागू का जबरन कार लिया जा रहा है और बही संग की जिलास न अच्छब केके सही वास्ता उने कहा है कि गरीब मरिलाओं ब्रक्चों के उत्थान कर रिडोरा प्यूपने वाली प्रदेश सरकार अपने दूसरे कारकाल में भी आगनबरी कार करताओं को सम्मान जनक मान दे देने में विफल लई और नाही जो है अब विफिंगे के बाद के वास्ता में किसी पिरकार से र्चास रहया और बड़े श्ते धरना प्रदेशन की तो समझा जा सकता है कि अगर आपको बता दिआ सब्सक्राइब करना चाहिए चाहिए तो z技 लोगा प्रदेश सकते हैं आप लोग देखिए सब्सक्राइब करते हैं तो अच्छा लगता है इससे क्या होगा है आपको नोटिपिकेशन भी मिल जाएगी और ख़बर भी सची सटीक मिलती रहेगी बढ़ना बहुत सारे चैनल ऐसे जो फरजी ख़बरे दे रहे हैं उनको भी आप लोग देख रहे हैं यहां पर आज किरमी मुक्ती दिवस का आयोजन होगा और किरमी मुक्ती दिवस के तरद आपको मालूम है 19 साल तक के अमर के बच्चों को किसोर किसोरियों को किरमी नासक दवाईया खिलाई जाती है और इसका कारण क्या है कीरों को मानना या दवाए कीरों से निजात दिला आती है और सभी जनपदों में जो है जिले के सभी विध्यालों में आगर बाड़ी केंद्रों पर निसुल खिलाई जाएगी तो चलिए ये पिक्रिया आपको अधादे अन जनपदों में भी रहेगी और ये विवस्ता के तहर जो है दवाईयों का बित्रन किया जाएगा जिस मीरा देवी जो है मीरा प्रदे सद्यच वनिव इसके साथ ही कोड्रमा से सकुंतला महता वपाद्यच बड़सर आनिस्वा संतोसी देवी सायुक सचिब के अलावा जो है अलग-अलग जो है जिम्मेदारी दी गई इसके साथ ही जारकर्ण से 355 पितनेदी सामिल हुए कोड् यह करकार्णी के तहिद पदातकारी है। और आपको बता दिया नई पटा जो कї गए है इस सभी का मकस्ड देखिए जो लासरकार में मांग किया है आपको मत्यम सारी बाहर तो पूरा कीआ ही है लेकिन बहुत सारी मांग यह जो हमने कल कबर में आपको बताइदी बहुना फ आपको बता दे भागलपुर में जो है गंगा का रौध रूप देखने को मिला और रोजाना 10 दस जो है घर नदी के कटाओं मिलीन हो रहे है एक आगनबड़ी केंद रभीया में तस्वीर आपको दिखाई देखते ही देखते महज 20 सेकंड में गायब हो गया 20 सेकंड में ही प पिछले करीब पांच महीनों से कटाओ जा रही है बीच में कुछ दिन कटाओ रुके थे लेकि पिछले तीस चार दिनों फिर से तेजी से कटाओ रहा है यह आप देख सकते हैं किस तरीके से हालात हैं और यह किस तरीके सागनबारी केंद 20 सेकंड में गंगा में समाता यह आप देख रहे हैं अब लगे हाथ आपको हम एक ऐसी खबर बता देते हैं बाई यह देखी आपकी बित्मंत्री निमला सीतरमर इनकी तस्वीर है और इन्होंने क्या कहा वो आपको बता देते हैं डॉलर के मुकाबले रुपियों की बदहाली जग जाहिर है हर दिन रु रुपए की कीमत 82 के समलोग चार दो रुपए तक पहुच गई है इस बदहाली को स्योकार करने और इसके सुधार करने के लिए कतब उठाने की बजाए केंद्र की मोधी सरकार इस बदहाली में भी फाइदे गिना रही है अब केंद्री बित्मंती निमला सीतरमर का एक ऐसा बयान आया जिसके बाद जो है बै काफी सुर्ख्यों में आ गई है रुपए की बदहाली के लिए उन्होंने अजीब गरीब तरक दे दिये तरक हम आपको दिखा रहे हैं कहा है कि रुपिया कम जो नहीं हो रहा है हमें से ऐसे देखना चाहिए कि डॉलर मजबूत हो रहा है लेकिन दूसरी मारकेट करेंसी देखें तो रुपिया डॉलर की तुल्ला में काफी अच्छा कर रहा है। केंड्री मंत्री में अम्रिका की अपनी इधकारी ज्यात्रा के दौरान बासिंटरन डी-सी में मीडिया को संब्नेत करते हुए बाते कहीं कहा है कि रुपिया कमजूर नहीं हो रहा है हमें इसे ऐसे देखना चाहिए कि डॉलर मजबूत हो रहा है लेकिन दूसरी मार्केट करेंसी देखे तो रुपिया डॉलर की तुल्ला में काफी अच्छा कर रहा है तो मतलब सुदार करने की जगाए विवस्ताओं को दुरुस्त करने की जगाए बाई-बाई करने में विद में जो आप पताया गया है बहुत ज़्यादा महातपूर होने वाली है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ मलासा या कानपूर या कानपूर देहात के लिए ख़बर है सीख सभी को लेनी चाहिए क्योंकि जिस तरीके से यह आदिश चारी किया गया है सबज़ा जा सकता है कि हालात कि ज़्यादा क्रिटकल यानि गंभी रहे और इसमें देखिए बालविकास प्रूजना अदातकारी द्वारा यह जारी किया गया इसमें लिखा क्या है कि आउगत करा दें कि सिर्मती कंचन प्रिवा आगनबरी कार करता केंद्र लेवा महू मलासा में जो है कारत हैं कंचन प् को बैंक करमचारी बनकर कोई फ्रॉड कॉल करते हैं और अपनी मीठी मीठी बातों फसा का लालस देकर आपसे आपकी प्यांक पासबुक आधार कार्ड एटियम पासबर्ड ओटीपी नेट बैंकिंग से संबंदे जानकारी अगर मांगते हैं तो फिर उन्हें किसी प्रिका कॉल आने पर उसे कभी भी ना उठाएं सबसे पहली बात यह कि कुल मिलाकर फ्रॉड हुआ है दोका दरी चल लगी और आपको बता दिया फ्रॉड कॉल कहीं भी किसी भी के पास आ सकता है ऐसे में अब आपको हम बता रहे हैं क्या करना है सबसे पहले तो अगर कोई भी इस आईशे जानकारी मागी जाती है तो जानकाई नहीं देनी हैं इस में ने लिकाया किसी फ्रॉड नंबर से कॉल आता है कि फ्रॉड काॉल एक सामान नंबर की तरीके सही आता है हम जब तक बात नहीं करेंगे तब तक पता नहीं चलेıp र邋दा लेकिन जब बात करेंगे तो आप बात में समझ जाएंगे कि बंदा फ्रॉट है या फिर आपको बता दें पैसा ट्रांसफर केरने की बात कहता है तो मत करें क्योंकि पैसा नहीं देना है नहीं कोई यहां लगी थी या फिर कुछ भी जानकारी चोटी मोटी जानकारी वह एक अत्यत करके आप से बात करेंगे लेकिन इसका मसुद नहीं होगा कि आप लोग कोई बी जो परसिनल जानकारी या फिर पासवर्ड ओटी पी नेट बैंक की संबंदिश जानकारी या या ये टिम कार् चाहते हैं कोई भी खबर अगर आ रहे हैं तो आप में मैसेज कर दीजे वाटसप में हम आपको कंफर्म करके जानकारी दे देंगे चलिए लगाता बने देए चलो को सब्सक्राइब जरू करिए ताकि आपको ऐसे बिस्वस्री सटीख खबर मिलती रहें इसे के साथी लाइ झाल